राधे राधे फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ ये बहुत ही टेस्टी एकदम यूनिक स्टाइल Stuffed mathri और बहुत ही टेस्टी बनती हैं। आप एक बार इन्हें घर पे बनाकर देखिए, बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाती हैं। तो आइए इन मठरियों को हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है ये 1 cup गेहूं का आटा और जितना हमने गेहूं का आटा लिया है उतना ही मैंने इसमें मैदा लिया है, यानी कि 1 cup मैदा। इसमें आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है और आधा चम्मच डाली है कलौंजी। इसके बाद इसमें मैंने 2 बड़े चम्मच Oil डाला है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एक बार इसे अच्छे से मिक्स करें और मिक्स करने के बाद हमें इसका एकदम सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार करना है। आप मिक्स करने के बाद इसमें धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा सा पानी ऐड करें और इसका एकदम सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करें। फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी mathri ये बनकर तैयार होती हैं और बहुत ही यूनिक स्टाइल mathri हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा और इस रेसिपी को देखने के लिए मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा। तो ये मैंने इसका एकदम सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार कर लिया है। देखें, हमें बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखना है। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए प्लेट से ढककर रखूँगी। अब हम इसकी स्टफिंग तैयार कर रहे हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर ये टमाटर लिए हैं, मीडियम साइज़ टमाटर। उसे मैं इस तरह से थोड़ा सा हमें खाली कर लेना है। तो सबसे पहले इसका ऊपर से पोर्शन हम कट कर देंगे और फिर चाकू की मदद से जो बीज का बीज वाला पोर्शन है वो हम निकाल लेंगे। तो मैं इसे पूरा खोखला कर ले रही हूँ। तो इस तरह से आप हल्के हाथों से इसके सारे बीजों को अलग कर दें। फ्रेंड्स, आप इन बीजों को फेंके नहीं, आप इन्हें मिक्सी में ग्राइंड करके बाद में कभी भी किसी ग्रेवी की सब्ज़ी में या दाल में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से हम सारे टमाटर कर लेंगे। मैं आपको एक और दिखा देती हूँ। मैंने ऊपर से इसका पोर्शन हटा दिया है। उसके बाद सारे बीजों को एक चम्मच की मदद से हम निकाल लेंगे। तो देखें, ये सारी चम्मच से हमने बीजों को निकाल लिया है और ये एकदम खाली हो गए हैं। इसी तरह से मैंने अपने सारे टमाटर खाली कर लिए हैं। अब इन्हें की फिलिंग के लिए मैं यहाँ पर कर ले रही हूँ ये 2 उबले हुए आलू, जिसमें मैंने उबली हुई मटर डाली है, स्वाद अनुसार नमक डाला है, 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच Chaat Masala और 1/4 चम्मच Garam Masala डालने के बाद इसमें डाला है मैंने आधा चम्मच धनिया पाउडर। इसके बाद मैं डाल रही हूँ ये टमाटर का रस, जो हमने टमाटर के बीज निकाले थे, इसमें से मैं टमाटर का रस इसमें डाल दे रही हूँ 2 से 3 चम्मच। इसे डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप धनिया इसमें ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। ये डालने के बाद आप इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। तो देखें, ये मेरी स्टफिंग एकदम अच्छे से मिक्स हो चुकी है, तैयार हो चुकी है। अब इस स्टफिंग को हम अपने टमाटरों में भर लेंगे। तो आप इसकी छोटी-छोटी सी बॉल्स बनाएं और बॉल्स बनाने के बाद इसमें टमाटर में बीच में रखकर हल्के-हल्के हाथों से अंदर तक दबाकर हमें ये टमाटर फिल करने हैं। तो इस तरह से आप टमाटरों को फिल करें। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं की है तो जल्दी से वीडियो लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। इसमें कमेंट करें आपको कैसी लग रही है मेरी ये वीडियो।
तो देखें फ्रेंड्स, इसी तरह से मैंने ये दूसरे टमाटर में भी एक छोटी सी टमाटर आलू का पोर्शन लेकर इसे अच्छे से फिल कर दिया है। हल्के हाथ से दबाकर अंदर तक फिल करें। तो देखें ये सारे टमाटर मेरे फिल हो चुके हैं। अब इसके बाद जो मेरा डो था वो मैं देख लेती हूँ। तो देखें ये एकदम अच्छे से फूल गया है, बहुत सॉफ्ट हो चुका है। तो इसे हम थोड़ा सा मलेंगे। इसके बाद हम इसका एक छोटा पोर्शन लेंगे। इस पोर्शन को लेने के बाद हम इसको अच्छे से रोल कर कर फ्लैट बेल लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। फ्रेंड्स ध्यान रहे, जब तक आप इसे बेल रहे हैं आप बाकी के आटे को ढक कर रखें ताकि वो पपड़ा ना जाए। तो देखें इसे मैंने अच्छे से फ्लैट बेल लिया है। आप चाहें तो इसमें पूरा ही आप गेहूं के आटे से बना सकते हैं या आप पूरा ही मैदे से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ों का बराबर पोर्शन लिया है। तो देखें ये मैंने बेल लिया है अच्छे से। अब इसके बाद हम ये जो टमाटर है उसे बीच में रखेंगे और इस तरह से इसको एक पोटली नुमा डिज़ाइन देंगे। आप हल्के हल्के हाथों से इसे पोटली नुमा डिज़ाइन दें। आप इसे फोल्ड करते जाएं। तो देखें इसे हमने अच्छे से ऊपर से फोल्ड कर लिया है। आप उसी अकॉर्डिंग इसको बेलें जिस हिसाब से आपका टमाटर का साइज़ है। अब इसे बीच से दबाकर इसको अच्छे से ऊपर से खिलाएं। तो देखें ये बहुत ही अच्छी डिज़ाइन इसकी आ चुकी है और जो मेरी mathri है वो एकदम फिल हो चुकी है। तो मेरी जो स्टफिंग mathri मैं बनाकर तैयार कर रही हूँ उसकी प्रिपरेशन पूरी हो चुकी है। इसी तरह से मैंने ये सारी बना ली है। अब इसके बाद मैंने कढ़ाई में लिया है तेल। इसे मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। गर्म करने के बाद ही डालें फ्रेंड्स। और अब इसके बाद इसे अच्छे से फ्राई कर लें। अलटते पलटते हुए हमें फ्राई करना है। फ्लेम को हाई ही रखें, बहुत ज़्यादा लो ना रखें। तो देखें इसे अलटते पलटते हुए हमें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो देखें ये मेरी ब्राउन हो चुकी है, अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है। तो देखें आप अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स तैयार है मेरी Stuffed ये बहुत ही टेस्टी कुरकुरी mathri और बहुत टेस्टी लग रही है और बहुत सुंदर भी लग रही है देखने। अब आप इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ, सौंठ के साथ सर्व करें, अपने आए हुए मेहमानों को खिलाएं, अपने घर में बच्चों को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को, सबको खिलाकर बनाकर खिलाएं। और कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। पसंद आई है मेरी ये वीडियो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और ऐसी ही simple और यूनिक सी रेसिपीज़ के लिए मेरे पेज को सब्सक्राइब और फॉलो करें। राधे राधे फ्रेंड्स।